नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। बीते कुछ दिनों से बागेश्वर धाम के Dhirendra Shastri की रोती हुई फोटो इंटरनेट में खूब वायरल हो रही है। लोग जानना चाह रहे हैं कि बाबा आखिर रो क्यों रहे हैं। जानकारी के लिए बताते चले कि बीते दिन अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम का भव्य आयोजन किया गया था। इस आयोजन में देश के बड़े-बड़े लोग भी पहुंचे थे। इसी मौके पर bageshwar dham के Dhirendra Shastri भी अयोध्या पहुंचे थे। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा था कि यह भारत के लिए गौरव का दिन है, यह राम राज्य की शुरुआत है। मेरा दिल भर आया है, हम भी बहुत खुश हैं। वहीं कार्यकर्ता Dhirendra Shastri कई लोगों से मिले। इस बड़े समारोह में देश की कई बड़ी हस्तियां पहुंची, जिसमें कैलाश खेर भी शामिल थे। रामलला महोत्सव के अनमोल पल के दौरान ही बाबा की आंखों से कई बार आंसू दिखे। ये फोटो बाबा के चाहने वालों को निःशब्द कर देती है। भव्य मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के दौरान पूज्य सरकार का उद्गार मौन आंसुओं में बदल गया, जिसे देखकर वहां मौजूद लोग भी भाव विभोर हो गए। बता दें कि bageshwar dham में पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपना दिव्य दरबार लगाते हैं। दरबार में आपको अर्जी लगानी पड़ती है। ऐसी मान्यता है कि जब भी कोई श्रद्धालु इस मंदिर में आकर अपनी समस्या को लेकर अर्जी लगाता है, उसकी मनोकामना पूरी होती है। मन की बात जान लेने की उनकी कला और सिद्धि ने दुनिया में उनके प्रति एक अलग तरह के आकर्षण को पैदा किया है। उनकी सिद्धि के चलते एक बड़ा जन समुदाय उनसे जुड़ा हुआ है। bageshwar dham के प्रेस कॉन्फ्रेंस हॉल में धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि कुछ खत उनके पास आए हैं, जिनमें से कुछ उनके खातों को छांटा और जब पढ़ा तो उनमें तरह-तरह की बातें लिखी थी। एक खत में तो सीधी धमकी थी कि अगर आप बारात लेकर नहीं आएंगे तो मैं आत्महत्या कर लूंगी। इतना ही नहीं, और भी इमोशनल बातें लिखी थी। इसमें इन बारे में खूब सोचा और टीम को भी बताया। बता दें कि Dhirendra Shastri ने कहा कि साधु को बर्बाद करना बहुत सस्ता है, इसीलिए हमने प्रण लिया है कि जल्द ही हम शादी कर लेंगे।